दोस्तों आज फिर एक नया लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस आईडिया आपके साथ सेर कर रहा हूँ एक बार उसको जरूर देखना इस वीडियो को और अंत तक बने रहने की कोसिस करना मज़ा आएगा और एक चीज़ गारेंटी और दोगा कि आप पैसे जरूर कमाएंगे अगर आप चार से पाच मुट हमारे वीडियो पर रुक जाते हैं और मैं जो भी वीडियो बेनाता हूँ आप लोगों के कमेंट आने की बाद ही मैं वीडियो सेलेक्ट रहता हूँ उस पर भी मैं डिपएट और वीडियो बनाता हूँ आज मैं आपको ऐसा बिंश बताने जा रहा हूँ इस बिंश को गाउं सहर मोहले यiverकिय। यहां आप देश में किसी भी कौन ही से अगर आप बिजने सुरू करोगे तो आपका चलना तया है उससे भी खास बात ही रहने वाली है कि आपको यह जो प्रोडक्त आप बनाओगे वह प्रोडक्त आपको मार्केट में बेचने जाने की जबुरत नहीं है आपको जो प्रोडक्त होगा अपके घर से ही प्रोडकेगा मतनब यह ऐसा यूनिक प्रोडक्त ही है यूनिक बिजने ती ही है अच्छा एक चीज sack बताओ Usually कोई ही बिजने ग्रोध करता है समय से पहली मतनब बहुत καibtाओ बहुत amaniaatak जिस प्रोड़क्ट की डिमांड मार्केट में ज्यादा हो और इसको बनाने वाले कम हो तो अगर आप ऐसा बिजनेस करोगे तो सीधी सी बात है आप पैसा कमाऊगे गैरेंटी से कमाऊगे और आपका जो बिजनेस होगा या जो प्रोड़क्ट आप त्यार कर रहा हो या फिर आप धन्दा चालू करने वाले हो वो दिन दुगनी और राज चोगनी की स्पीट से बढ़ेगा आज हम जिस प्रोड़क्टे बारे में बात कर रहा है वो है आपका बता से यहनि की गोल गपप जो हम लोग मार्केट में खाते हैं पीते हैं इसको बनाने का बिजनेस अब आ आपको ठेला नहीं लगाना है आप एक चीज़ बताओ आप मार्केट में आप जिस अधर गाओं में हो जो ठेले वाला बतासा आपको पिला रहा है जहां पे हजार रुपए पांस घार यहां तक कि कुछ ठेले वाले रोट पे तो ऐसे हैं लारी जिनकी एक दिनकी 10,000 आप को चीज़ लकेट में खरीदने है आप को चू पांना है वह बतासा है याप कैम एक हज़ करना है पिर आपको उनको मारकेतर डिस्ट्रिप्वियूट करना है तिक वह को कि जाने की जिशुरत नहीं है आपको कुछ biblical buckle मतलब छापवानी है फिर उसको बाजार में जहां जहां यह ठेले लगते हैं रेस्टोरेंट वहां जाकर उनको देना है वो खुदी आपसे प्वंट्रेट करें और आपको घर से भो माल लेने आएंगे यह आप चाहो तो कोई बिना इन्वेस्टमेंट के आप काम शुरू कर स हम आपको बता रहे हैं यह एक मसीन होगी मैनली मसीन इसमें आप एक बार में 200 मिनट में 200 बता से बनके तयार होगी अब आप प्रूडक्सन सोचो कि एक घंटे में कितना माल तयार होगा आप एक चीज और समझो प्रॉफिट के अगर हम बात करें तो आप देखो मार्केट म आपको बता से मिलते हैं थोप में या साट रुपए के सो मिलते हैं छोटे मोटे और किसी गाओं में आप बताओ को साट रुपए का सौपीस आपको बेंच रहा है तो वह कमाता कितना होगा उसकी जो मैनुक्वेक्ट्रिंग कोष्ट है तो 30-35 रुपए से ज्यादा नहीं कि उसे महनत घ्रहती है तो आपको बेर भीजनस हरे नहीं करता है क्योंकंत्श थोड़ी महनत ज्यादा लगती है और जगहे थोड़ा घ्रहती है और वह बनाने में वे इक अराम से बनायता है कहराब नहों बर Mini भानी आखिए मूसा में जाढाय नहीं चुटे शवकान तो दसवना तक बढ़ा सकते हो, मार्केट में तो इसकी सप्लाई आप अपने आप होगी, आप एक चीछ समझो, आप किस गाउ में हैं, किस सहर में हैं, आप वहाँ पता कर ले ना, आपको जी महला हो, आप वहाँ पता करना, कि यहां पर थोक में बता से कहां मिलते हैं, आपक आप चार-पाँच किल्मीटर दूर आपको जाना पड़े बता से खरीदने के लिए, तो यह एक अच्छा बिजनिस हो सकता है आपके लिए, सरम की बल्कुल नहीं है, आपको यह चीज माइंडर से बल्कुल नकाल दे नहीं है, कि हमें सरम आएगी यह बता से बनाने में, आ और हमारे पास 25-30,000 तक की मशीन है, तो हम 25-30,000 पे बीडियो बनाते हैं, तो 10-15,000 पे क्यों नहीं बनाए इस तो यह जिसमा सरम की बात है, अगर आप धंदे में उतर रहें तो सरम को छोड़ना होगा, सरम अरह कुछनी होती है, पैसा में होता है, जब पैसा आएगा नही दूर वागती है, और बिजने सुरु करने के लिए सबसे पहले आपको अपने अंदर से सरम त्याग नहीं होती है, तो जब बीड़ियो बनाने मुझे रहे हैं, दस-लुज़ियों मुझे सरम नहीं आरही हैं, आपको बनाने में सरम नहीं आने चाहिए, पैसा ही सब कुछ है यह आपकी मेंटल होना चाहिए आपकी दमागे में चीज आने चाहिए कि पैसा है तो सब कुछ है पैसा ही सब कुछ है बस तो आप अगर यह बिजनेस शुरू करते हो तो आप अच्छा खांसा रवेंड्नियू जनरेट करोगे आपके जरीए से कम तो कम 6-7 लोग अन घरों की जोब को आप उनको दे पाओगे यानि कि वह आपके घर में आके काम करेंगे आपके घर में भी जो आपके बच्ची होंगे भाई होंगे या परवार में बतीजे होंगे जो लोग विरोजगार है 15-20-30 साल की हैं उनको भी मारिकेटिंग का काम मिली जब आप बनाओगे बत यह राश्ते पर ददश ठेले वारी मिल जाएंगे एक किलो मीटर के अंदर कित्त ठेले हो गए पचास ठेले हो गए यह आपका बिजनिस बड़े आसानी गुरूद करेगा और बहुत ही अच्छी तरीक से आपका बिजनिस बढ़ेगा भी तो अगर आपको इस बिजनिस की जा अपनी आपके लुविगों वायड लुव झांटने भी आ था अपको अपके कहने से ये वीडियो भी आपकी किसी एक ही व्यवर्स के एने बना रहा हूं उनकी बहुत सारे कमेंट या थी लाश्ट वीडियो में तभी मैं ही बना रहा हूं अच्छा बिजनिस बहुत ही कम ल दिए बहुत कम थे लुट एक यहां तो और जो लोग आप लोग अगर देख रहा हैं कि यह तक हुआ हैं तो आप लोग हमारे लिए यह बहुत ही महत्रपोर हैं आपका बहुत भाद को भी जब हुआ तो कि आपने बी शमенघा इसान विडियो कमाएं कि कमाना ठाइक